गाइज, आज हम आपको America में रहने वाले एक ऐसे भारतीय आदमी के बारे में बताएंगे जो कि करोड़ों रुपए कमाने के बाद भी America की एक सुनसान जगह पर अकेला रहता है, जहां पानी और बिजली की भी सुविधा नहीं है। ऐसा वह क्यों कर रहा है, आइए जानते हैं इस वीडियो में। इस आदमी का नाम Himanshu है और इनका जन्म भारत के चंडीगढ़ शहर में हुआ था, लेकिन अब Himanshu America के नागरिक हैं। Himanshu एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। America जाने के पश्चात Himanshu ने बहुत मेहनत की और वहां की नागरिकता लेने के बाद 60 एकड़ की ज़मीन खरीद ली। उनका कहना है कि वह अब America का नागरिक बेशक है, लेकिन वह भारत को नहीं भूला है और वह अपना जीवन एक भारत के किसान की तरह जीना चाहता है। उन्होंने अपनी 60 एकड़ की ज़मीन में एक टाइनी हाउस भी बनाया है। जैसा कि मैंने बताया था कि जिस जगह Himanshu रहते हैं वहां पर न तो पानी की सुविधा है और ना ही बिजली की। पानी के लिए Himanshu अपने घर से कुछ किलोमीटर की दूरी पर स्थित शहर की पानी की पाइपलाइन से एक बार में ही लगभग 2000 लीटर पानी एक साथ ही भरकर लाते हैं और लाइट के लिए उन्होंने एक सोलर पैनल यूनिट लगाई हुई है। इस छोटे से घर में इंटरनेट की सुविधा भी उपलब्ध है, जिसके लिए उन्होंने डायरेक्ट सैटेलाइट से चलने वाले एलोन मस्क की कंपनी स्टारलिंक का इंटरनेट लगाया हुआ है। Himanshu ने 60 एकड़ की ज़मीन पर 5 बकरियां, एक कुत्ता और कुछ मुर्गियां भी पाली हुई हैं। वह अपने जानवरों से बहुत प्यार करते हैं। Himanshu की एक गर्लफ्रेंड भी है जिसका नाम केला है। केला अक्सर वीकेंड पर Himanshu के साथ रहने आती है। कुछ समय पहले ही Himanshu ने अपने इस नए जीवन की शुरुआत की है। Himanshu के अनुसार प्रकृति के बीच में रहकर साधारण तरीके से जीवन जीना उनके जीवन का लक्ष्य है। यदि आप भी Himanshu के जीवन जीने का तरीका देखना चाहते हैं तो आप उनके official YouTube channel Indian Man in America पर विजिट कर सकते हैं। इनके यूट्यूब चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर भी मिल जाएगा। गाइज, आपको Himanshu के जीवन जीने का तरीका कैसा लगा COMMENT करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को LIKE, SHARE, SUBSCRIBE जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।